नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मुस्को न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों के परिणामों के संबंध में और उनके अभिलेख परीक्षण के संबंध में। ठीक है, तो अब किन किन भर्तियों पर आयोग के अंदर काम होगा और आयोग कब तक खुलेगा या बीच में बंद भी होगा, तो इन सभी बातों पर आपको इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों देखिए भैया, जो भी जानकारी मुझे मिली है upsssc के द्वारा, वो कर्मचारी के द्वारा पता करने के बाद ही आपको मैं दे रहा हूं कि अब upsssc में किन किन भर्तियों पर काम होगा और आयोग कब तक खुलेगा, बीच में बंद भी होगा, कोरोना या चुनाव की वजह से आयोग बंद होगा या नहीं होगा, ये सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो भैया सीधा मुद्दे पे आता हूं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जो भी आपकी परीक्षाएं होनी थी, चाहे वो जेई की परीक्षा हो, चाहे वो आपकी एएनएम वाली भर्ती की परीक्षा हो, तो आप जानते ही हैं उन परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। अब upsssc के अंदर आने वाले दो से ढाई महीने तक कोई भी परीक्षा नहीं होगी। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये है। दोस्तों अगली बात यह है कि क्या upsssc में परिणामों पर कोई काम होगा या अभिलेख परीक्षण शुरू हो सकता है कुछ भर्तियों का। तो भैया आप सभी को बता दूं, सबसे पहली बात बात करने वाला हूं परिणाम को लेकर। देखिए, परिणाम को लेकर जानकारी ये है कि upsssc में लगातार परिणामों पर कार्य होगा। ठीक है, और आपको बता दूं आयोग जो है ना वो लगातार खुलेगा, आयोग बंद नहीं होगा। हाँ, ये बात सत्य है कि कोविड की वजह से और चुनाव की वजह से आयोग में जो काम करने की स्पीड है वो पहले से कम हो जाएगी। हालांकि ये बात भी सच है कि पिछले पाँच सालों में आयोग की जो काम करने की स्पीड थी वो बिल्कुल खरगोश की, सॉरी मैं खरगोश बोल रहा हूँ, कछुए की चाल से भी धीमी थी। ठीक है, मतलब जो कछुए की चाल होती है उससे भी धीमी स्पीड से आयोग ने पिछले पाँच सालों में काम किया। लेकिन अब चुनाव की वजह से और कोविड की वजह से इस आयोग की स्पीड और कम हो जाएगी। और आपको बता दूं, परिणामों पर आयोग में धीरे-धीरे काम चलता रहेगा। ठीक है, जानकारी ये मिली है कि एक तो आबकारी सिपाही 2016 भर्ती का जो परिणाम है इस पर, और एक आपका जूनियर असिस्टेंट भर्ती 2016 का फाइनल रिजल्ट है इस पर। ठीक है दोस्तों, इन दो भर्तियों के परिणामों पर लगातार कार्य चलता रहेगा।
ठीक है, और आने वाले जो परिणाम होंगे वो यही दोनों में से एक होगा। ये बात एकदम सत्य है, इन दोनों में से एक परिणाम जारी होगा और इन दोनों परिणामों पर लगातार कार्य जारी रहेगा। अब बात कर लूं मैं dv के संबंध में, अभिलेख परीक्षण को लेकर। तो अभिलेख परीक्षण जो है वो दो भर्तियों का होना है। एक तो मंडी इंस्पेक्टर वाली भर्ती है, विज्ञापन संख्या पाँच बटे दो हज़ार अठारह, इस भर्ती का dv होना है। और एक आपकी भर्ती है जूनियर असिस्टेंट भर्ती 2019, इस भर्ती का dv होना है। तो इन दोनों भर्तियों में से किसी एक भर्ती का dv का शेड्यूल भी आने वाले 10 से 15 दिनों में जारी किया जा सकता है। ठीक है, फिलहाल जो जानकारी मिली है वो यही है कि भाई इन परिणामों पर और इन भर्तियों के dv पर कार्य शुरू होगा और कार्य चलता रहेगा। बाकी जो परीक्षाएं हैं वो परीक्षाएं अभी आप भूल जाइए। अप्रैल से पहले upsssc में कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली, केवल परिणाम और dv पर कार्य होगा। और सबसे पहले आपको बता दूं, परिणाम पर कार्य ज़्यादा होगा। ठीक है, हो सकता है कोविड की वजह से छात्रों को dv के लिए ना बुलाया जाए, लेकिन परिणाम आपके लगातार जारी होंगे। ठीक है, जैसे पहले जारी आपके होता है परिणाम, परिणाम उसी स्पीड से आपके जारी होते रहेंगे, बस थोड़ी स्पीड जो है कम हो सकती है, हो सकता है एक महीने में एक परिणाम जारी हो। ठीक है दोस्तों, और रही बात आयोग के खुलने की, तो आयोग आपका लगातार खुला रहेगा। ठीक है, कर्मचारियों की संख्या काफ़ी कम हो सकती है, लेकिन आयोग लगातार खुला रहेगा। दोस्तों ये खबर है upsssc से परिणाम और dv को लेकर, और किसी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी जानकारी आप चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।